Welcome to Shreeji food. मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे हेल्दी और टेस्टी बाजरे की खिचड़ी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये खिचड़ी बनाने के लिए यहाँ पर एक कटोरी बाजरा लिया है। बाजरे को साफ करके पूरी रात के लिए भिगो कर रखना है। तो जितना आपने बाजरा लिया हो उससे डबल quantity का पानी डालकर उसे रात भर भिगो के रखे। बाजरा को रात भर भिगो कर रखना बहुत ही जरूरी है ताकि उसे पकने में कम समय लगे। अब इसके साथ मैंने यहाँ पर आधी कटोरी मूंग की पीली दाल ली है, जो बिना छिलके वाली दाल आती है वो इस्तेमाल की है। और दाल को हमें धो के एक घंटे के लिए भिगो कर रखना है। तो जितना हम बाजरा लेते हैं उसे आधी quantity में मूंग की दाल ली है। यहाँ पर पीली दाल ली है, आप चाहे तो हरी Moong Dal भी ले सकते हैं। ये खिचड़ी को ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली है, जिसमें आलू, गाजर और हरे मटर लिए हैं। आप चाहे तो इसमें थोड़ी पालक की भाजी या फिर फ्रेंच बीन्स या स्वीट कॉर्न डालना चाहो तो भी डाल सकते हो। अब हम एक कुकर लेंगे और उसमें एक बड़ा चम्मच घी डालकर उसे गर्म होने के लिए रखेंगे। इसी के साथ हम थोड़ा तेल डालेंगे। तेल और घी जब गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच राई डालेंगे। राई चटक जाए तब गैस की आंच धीमी कर दे और इसमें थोड़ा जीरा डाले, थोड़ी हींग डालेंगे, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़े मीठे नीम के पत्ते डालें। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो प्याज लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं। टमाटर को हम एक बार इसके साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसी में हम सारे मसाले कर देंगे। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक डालें। यहाँ पर हमने खिचड़ी की जो पूरी quantity ली है उस हिसाब से हम मसाले कर देंगे। आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच या आप जैसा तीखा खाते हैं उस हिसाब से लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। मसाला और टमाटर मिक्स हो जाए उसके बाद हम इसमें एक चम्मच जितना पानी डालेंगे और मसाले और टमाटर को हम एक मिनट के लिए पकने देंगे। एक मिनट के बाद जो सब्जियां हमने चॉप करके रखी हो वो इसमें डाल देंगे। फिर जो दाल हमने भिगो के रखी है उसका पानी हटा देंगे और दाल इसमें डालेंगे। इसे भी हम मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर जो बाजरा हमने भिगो कर रखा हो उसका पानी हटाकर बाजरा इसमें डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर जितनी टोटल बाजरा और दाल की quantity होती है उससे तीन गुना पानी हम इसमें डालेंगे। तो यहाँ पर टोटल डेढ़ कटोरी ये मेजरमेंट है, तो हम साढ़े चार से पाँच कटोरी जितना हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पर पाँच कटोरी पानी का इस्तेमाल किया है। तो जो भी कप या कटोरी से आप मेजरमेंट लेते हैं वही कटोरी से आपको इसमें पानी डालना है। अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और स्लो टू मीडियम आंच पर हम इसकी चार से पाँच विसल कर लेंगे। जब कुकर ठंडा हो जाए तब हम इसे खोल के चेक कर लेंगे। तो खिचड़ी को एक बार चला लेना है।
तो खिचड़ी अच्छी तरह से पक गई है। खिचड़ी जब बन जाए उसके बाद हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे ताकि अभी जो इसकी कंसिस्टेंसी है उससे ये थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। फिर हम इसे सर्विंग bowl में निकाल लेंगे। बनाई हुई खिचड़ी के ऊपर हम फिर से थोड़ा देसी घी डालेंगे। खिचड़ी को मैंने रोस्टेड पापड़, दही और सलाद के साथ सर्व किया है। तो आप भी इस तरह से ये healthy khichdi बनाकर जरूर ट्राई करें। आपके घर में सभी को ये बहुत ही पसंद आएगी। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।